रानी मनज विदान सभा के कजोरा मोड में विदायक जीतेंद्र तिवारी ने शनीवार बारादी संबकु दुर्गा मंदिर का भूमी पूजन किया इस अवसर पर जरूरता मंदों के बीच खंबल भी वितरन किया गया भूमी पूजन के बाद उपस्तित लोगों को संभोधित करते हुए विदायक जीतेंद्र तिवारी ने कहा कि आप लोगों ने मुझे अपना समझा इसलिए यहां बुलाया चार साल पहले जब मैं विदाय बना था तो हरिपुर में राम जान की मंदिर का शिलायास किया गया था जिसे हम लोगों ने पूरा किया इसी तहह बीते कुछ वर्षों में सिर्फ इस अंचल में 50-52 मंदिर बनाए गये हैं नगर निगम और लोगों के सहयोग से मंदिरों का निर्मान किया गया है कुछ लो बनेगा उन्होंने कहा कि आज सबसे जरूरी मानसिक शान्ती है इसके लिए आध्यात्मिक महौल जरूरी है मंदिर में आने से हमें महौल यह मिलता है वही जीवन तभी साथ ठक होता है जब आपका बच्चा समाज में एक अच्छा इंसान बने आज उन लोगों के लिए भी आयोजन किया है उनके मन में समाच के लिए खुछ अच्छा करने की इच्छा है उन्होंने कहा कि संसार में जो लोग भी हैं सब हमारे अपने हैं सभी हमारे भी वरे हद परिवार का हिस्सा है इस अवसर पर स्थानिये लोगों के आलावाटी एमसी नेता कर्मी भी उपस्ति मन्च के सामने आप मात आए बहें जो पस्तित है सारे लोगों को बहुत बहुत बढ़ाई है कि बहुत दिनों से आपके मन के अंदर जो इच्छा थी कि यहां एक भावे मंदिर का निमान हो वो काम आज आप सारे लोगों मिल कर उसका प्रारंब कर पाए निस्षी द्रुप से आपके दिल के किसी कोने में इसको लेकर एक सुखाज अनुबूती होगी मैं भी आपके बति किता की हूँ कि आपने इस खुसी के मौके पर मुझे भी कहीं न कहीं अपना समझा इसलिए बुराए मुझे उमीद है कि अपने निधारित समय के अंदर ही इस मंदिर के निर्माण का काम पूरा हो पाएगा आज से करीब चार सार पहले पांडे सर्का विधायक बढ़ने के बाद पांडे सर्के हरीपूर में राम सीता मंदिर का सिलान्यास हम लोग ने किया था एक वर्ष के अंदर वो काम पूरा हो गया पांडे सर्के हाँ